हेलो बच्चों, मेरा नाम Ghanshyam Prajapati है। इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं class eighth maths chapter one rational number के एक्सरसाइज 1.1 के जो क्वेश्चन रह गए थे सिक्स टू इलेवन वो हम इसमें डिस्कस करने जा रहे हैं। ठीक, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, multiply six by thirteen by the reciprocal of minus seven by sixteen. मतलब ये जो नंबर है इसमें इसके रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई करना है। तो हम क्या करते हैं, पहले इसका रेसिप्रोकल लिखते हैं। माइनस सेवन बाई सिक्सटीन का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, माइनस सिक्सटीन बाई सेवन। अब इससे इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाएगा, six by thirteen into minus sixteen by seven equal to क्या हो जाएगा, सिक्सटीन सिक्स कितना होता है, नाइन्टी सिक्स होता है, और, और थर्टीन सेवन जा कितना होता है, नाइन्टी वन होता है। तो ये आपका हो जाएगा आंसर। ठीक, क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। बोल रहा है tell what property allow you to compute one upon three into six into four by three. ये लास्ट के दो टर्म एक ब्रैकेट में रखे गए हैं as one upon three into six into four by three. इसमें जो फर्स्ट, फर्स्ट टू टर्म्स है उनको एक ब्रैकेट में रखा गया है। बच्चों इसको आप ए मानो, इसको आप बी मानो, इसको सी मानो, सेम है ये भी आपका ए बन जाएगा, ये आपका बी बन जाएगा, ये आपका सी, सी बन जाएगा। इसको हम लिखने की कोशिश करते हैं तो लिखा है A into B into C एक ब्रैकेट में इक्वल टू एस को मैं इक्वल टू ट्रीट करूँगा, यहाँ पे लिखूँगा ए इंटू बी ब्रैकेट में इंटू सी। यहाँ पे आपको बच्चों दिखाई पड़ रही है ये कुछ प्रॉपर्टी है आपने पढ़ी है, मैंने अपने properties of the rational number में ये सारी प्रॉपर्टी आपको पढ़ाई है। तो ये निकल के आती है आपको एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। ठीक है बच्चों, तो ये कौन सी प्रॉपर्टी को अलाउ करता है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन एट। इसमें बोल रहा है is eight by nine the multiplicative inverse of minus one whole one upon eight, why and why not. क्या इसमें ये कह रहा है कि ये जो एट बाई नाइन है, क्या मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, ये जो नंबर दिया है फ्रैक्शन, इसका ये मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है, मतलब कि इस ये जो है इसका रेसिप्रोकल है। तो रेसिप्रोकल की एक प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी बच्चों कि अगर किसी नंबर का रेसिप्रोकल उस नंबर से मल्टीप्लाई किया जाए तो रिजल्ट हमेशा क्या आता है। जैसे p है, p का रेसिप्रोकल मैं लूँ वन अपान पी और दोनों को मल्टीप्लाई करूँ तो रिजल्ट क्या आएगा, वन आएगा, p से p कैंसिल हो जाएगा। ठीक, अब ये बोल रहा है कि eight by nine multiplicative inverse है किसका, तो one whole one upon eight का। तो सबसे पहले इसको मैं सिंपल फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेता हूँ। Minus one whole one upon eight को मैं क्या लिख सकता हूँ, एट वन जा eight plus one nine minus nine by eight. अब इसको और इसको मैं मल्टीप्लाई करूँ, अगर वन मिल गया plus one not minus one, तो ये कहेंगे कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है।
तो यहाँ पे eight by nine into minus nine by eight, यहाँ पे हम देख रहे हैं नाइन से नाइन कैंसिल, एट से एट कैंसिल, बट रिजल्ट में क्या आ रहा है, ये माइनस है, तो वन इंटू वन कितना हो जाएगा, माइनस वन। तो हमें क्या चाहिए था, हमें तो प्लस वन चाहिए था, लेकिन हमें क्या मिल रहा है, माइनस वन। तो हम यहाँ कहेंगे कि eight by nine is not the multiplicative inverse one minus one whole one upon eight. ठीक बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। ये कह रहा है इस, इसी क्वेश्चन के तरीके से ही है, इस point three the multiplicative inverse of three whole one upon three, मतलब ये है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स इसका, ठीक है ना। तो three whole one upon three को पहले मैं सिंपल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करूँ तो थ्री थ्री जा nine plus one ten by three, ठीक। क्वेश्चन ये कह रहा है कि point three ten by three का रेसिप्रोकल है, ठीक। तो हम चेक कर लेते हैं, अगर दोनों को मल्टीप्लाई करने से वन आ गया तो हम कहेंगे हाँ ये रेसिप्रोकल है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं point three into ten by three. अब इसको हम कैंसिल आउट करेंगे तो थ्री वन जा थ्री पॉइंट वन टाइम्स आएगा, तो zero point one into ten कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। यहाँ पे हम देख रहे हैं प्लस वन आ रहा है, तो हम यहाँ पे कहेंगे कि point three is the multiplicative inverse of three whole one upon three. Question ten देखते हैं, लिखा है राइट, उसके बाद स्टेटमेंट दिया है और इसके बारे में हमें लिखना है। बोल रहा है पहला statement, the rational number does not have a reciprocal. एक रेशनल नंबर बताओ जिसका कोई रेसिप्रोकल नहीं है। बच्चों आप, आप कोई भी नंबर उठाओ, वन तो वन का रेसिप्रोकल वन होगा, टू तो टू का रेसिप्रोकल क्या होगा, one upon two, three, three का रेसिप्रोकल वन अपान थ्री, ठीक है ना। सबके रेसिप्रोकल निकलेंगे, बट इससे पहले अगर मैं जीरो ले लूँ तो जीरो बाई वन होता है, इसको मैं उल्टा करूँ तो वन बाई जीरो, जिसको हम इन्फिनिटी बोलते हैं, नॉट डिफाइंड, और ये एक रेशनल नंबर नहीं है। तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या आएगा कि जीरो है, जीरो जो नंबर है इसका कोई रेसिप्रोकल नहीं है, ठीक है ना। क्यों? अगर जो रेसिप्रोकल है तो जीरो से जीरो मल्टीप्लाई करो वन आना चाहिए, नहीं आएगा। तो हम ये कहेंगे कि जीरो एक ऐसा नंबर है जिसका रेसिप्रोकल नहीं है और जीरो एक रेशनल नंबर है। सेकेंड स्टेटमेंट क्या कह रहा है, the rational number that are equal to their reciprocal. एक ऐसा रेशनल नंबर बताओ जिसका रेसिप्रोकल उस रेशनल नंबर के इक्वल हो। तो यहाँ पे मैंने आपको दिखाया, देखिए वन अपान वन किया, ठीक है ना, वन अपान वन, वन का रेसिप्रोकल क्या होगा, अगेन वन अपान वन होगा, तो सेम ही नंबर निकल के आ रहा है। इसका मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि वन का रेसिप्रोकल वन होगा। क्यों? क्योंकि वन इंटू वन करूँगा तो क्या मिलेगा, वन ही मिलेगा। अगर मैं माइनस वन का रेसिप्रोकल लूँ तो माइनस वन का भी रेसिप्रोकल माइनस वन ही होता है, ठीक है। और minus one into minus one करूँगा तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा और प्लस वन। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं, चाहे हम लिखें वन एक ऐसा नंबर है जिसका रेसिप्रोकल उसी के इक्वल होगा, या फिर मैं लिखूं माइनस वन जिसका रेसिप्रोकल उसी के इक्वल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड स्टेटमेंट बोलता है कि the rational number that is equal to their negative. एक ऐसा रेशनल नंबर बताओ जो अपने निगेटिव के इक्वल हो। अब आप कौन सा चूज करोगे, सोचो। वन लिया तो वन का निगेटिव रेसिप्रोकल लेंगे तो माइनस वन आ जाएगा, जो कि रेशनल रेसिप्रोकल की प्रॉपर्टीज़ को फॉलो नहीं करेगा। तो यहाँ पे निकल के आता है कि अगर जीरो का मैं रेसिप्रोकल लूँ, जीरो का रेसिप्रोकल तो जीरो होगा। अब यहाँ से पे, यहाँ पे मैं माइनस लगा दूँ तो कोई फ़र्क पड़ेगा? कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? Zero. Question number eleven, last question है इस, इस एक्सरसाइज का। फिल इन द ब्लैंक्स. पहला है जीरो हैज रेसिप्रोकल, क्या जीरो के पास रेसिप्रोकल है? तो जीरो के पास कोई रेसिप्रोकल नहीं है। ठीक, the number dash and dash are their own reciprocal. तो ऐसे कौन है जिनके पास वो खुद ही खुद के रेसिप्रोकल हैं? तो अभी मैंने आपको बताया एक वन है जिसका रेसिप्रोकल वन होगा और ठीक है ना, और दूसरा माइनस वन है जिसका रेसिप्रोकल माइनस वन होगा, और दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे one into one plus one plus one होगा, और minus one into minus one क्या होगा, ये भी प्लस वन ही होगा। तो इसके एग्जैक्ट आंसर क्या होंगे, वन और माइनस वन। थर्ड है the the reciprocal of minus five is, ये तो बहुत आसान है, तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं माइनस वन अपान फाइव, ये इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा। अब minus five into one upon minus five multiply करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस इंटू माइनस प्लस आ जाएगा, वन आ जाएगा आंसर। ठीक, फोर्थ है reciprocal of one upon x where x is not equal to zero. अगर x is equal to zero हो जाएगा तो इन्फिनिटी बन जाएगा, एक्स जीरो नहीं होना चाहिए। तो अगेन इसी तरीके से है, तो इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। One upon x into x को मल्टीप्लाई करें क्या आएगा, वन आ गया, तो ये रेसिप्रोकल है। फिफ्थ है the product of two rational number, R N का मतलब रेशनल नंबर इज ऑलवेज. आप क्लोजर प्रॉपर्टीज याद करो, मैंने आपको बताया था क्लोजर प्रॉपर्टी ये कहता है कि अगर किसी भी रेशनल नंबर को दूसरे रेशनल नंबर से मल्टीप्लाई करो, अगर जो रिजल्टेंट रेशनल नंबर आ रहा है दैट मीन्स ये क्लोजर प्रॉपर्टी को फॉलो करता है। तो उसमें मैंने इसको एक्सप्लेन किया था क्लोजर प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग। तो the product of two rational number is always क्या होगा आपका, रेशनल नंबर ही होगा। ठीक, लास्ट है कुछ six, the reciprocal of a positive rational number is, किसी पॉजिटिव रेशनल नंबर, जैसे कि मैंने टू लिया, ठीक है ना, ये पॉजिटिव रेशनल नंबर है, मैंने टू बाई वन के फॉर्म में लिख दिया, रेशनल नंबर बन गया। इसका रेसिप्रोकल क्या होगा, प्लस वन अपान टू, तो ये क्या हुआ, ये भी तो रेशनल नंबर है, वो भी पॉजिटिव, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव रेशनल नंबर। तो बच्चों यहाँ पे आपका एक्सरसाइज 1.1 कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सरसाइज 2.2 के साथ आएंगे। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी, लगी होगी और सारे कंसेप्ट आपको क्लियर हुए होंगे। Thank you so much.